हाई फ्रेंड्स मेरा नाम है पफूर आप देख रहें सवनाली मुर्गी पालन आज का टॉपिक अंडे के उपर है कि वो कौन से टॉप पांच मुर्गी है जो की साल में सबसे ज़्यादा अंडा देता है तो अगर आप देशी अंडे के लिए मुर्गी पालन करना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाश्ट तक जरूर देखें दोस्तो अगर चैनल में पहली बार आएं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर दे तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तो पहले हम नमर पांच के बारे में बात करेंगे फिर चार उसके बाद तीन दो एक नमर के बारे में बात करेंगे नमर पांच में आता है ग्राम पिरिया अगर इसके चिक्स रेट के बारे में बात करें तो 40 से 50 रुपे में इसका चिक्स अराम से मिल जाता है यह मूर्गी 140 से 145 दिन में अंडा देना सुरूर कर देती है, जब यह मूरगी अंडा देती है तो इसका वजन लगभग 4200 गराम से लेके 800 गराम के बीच में होता है, ग्राम पिरिया मूरगी साल में 190 से 230 अंडा दे देती है, अगर इसके अंडे के कलर के बारे में बात करें तो अंडे का कलर लाइट ब्राउन होता है और अगर अंडे के वजन के बारे में बात करें तो 50 ग्राम से लेके 55 ग्राम के आसपास होता है अंडे के प्राइस के बारे में बात करें तो हॉलसेल मार्केट में 5-8 रुपे इजली बिक जाता है अगर आप लोकल मार्केट में बेचते हैं तो 10-15 रुपे के आसपास आपको रेट मिल जाएगा दोस्तों नमर चार में आता है ब्लैक एस्टरलॉप इसके चिक्स के बारे में बात करें तो 40 से लेके 70 रुपे में मिल जाता है यह ब्रीड अस्ट्रेलिया का है यह मुर्गी जब अंडा देना सुरू करती है तो 140 से लेके 150 दिन में अपना अंडा देना सुरू कर देती है यह मुर्गी अंडा देती है तो इसका वजन लगभग 1500 ग्राम से लेके 1700 ग्राम के आसपास होता है मुर्गी साल में 230 से 260 अंडा दे देती है अगर इस मुर्गी के अंडे के कलर के बारे में बात करें तो light brown होता है अंडे के वजन के बारे में बात करें तो 50 ग्राम से लेके 60 ग्राम के आसपास होता है अंडे के प्राइस के बारे में बात करें तो होलसेल मार्केट 6 रुपे से लेके 8 रुपे का आराम से बिख जाता है अगर आप लोकल मार्केट में बेशते हैं तो 10-15 रुपे के आसपास आपका अराम से बिख जाएगा दोस्तो नमर 3 में आता है RIR RIR का चिक्स आपको 40-60 रुपे में आराम से मिल जाएगा यह मुर्गी 130-140 दिन के अंदर अंडा देना शुरू कर देती है जब यह मुर्गी अंडा देती है तो इसका वजन 1500 ग्राम से लेके 1600 ग्राम के आसपास होता है मुर्गी साल में 240 से लेके 300 अंडा आपको दे देती है अंडे का कलर के बारे में बात करें तो डार्क ब्राउन होता है अंडे के वजन के बारे में बात करें तो 55 ग्राम से लेके 60 ग्राम के आसपास आपको देखने को मिलता है अंडे के प्राइस के बारे में बात करें तो होलसेल मार्केट 5 से लेके 8 रुपे के आसपास आपको मिल जाएगा अगर आप लोकल मार्केट में बेचते हैं तो 12 से लेके 15 रुपय के आसपास आपको अराम से बिक जाएगा दोस्तो नमर दो पे आता है BB380 इसके चिक्स प्राइस के बारे में बात करें तो 40 से लेके 65 रुपय में आपको आजिली मार्केट में मिल जाता है या मूर्गा 146 से लेके 165 दिन में अंडा देना सुरू कर देती है जब ये मूर्गी अंडा देती है तो इसका वजन 1500 ग्राम से लेके 600 ग्राम के आसपास होता है मूर्गी साल में 2500 से लेके 310 अंडे आपको दे देती है अंडे के कलर के बारे में बात करें तो लाइट ब्राउन और लाइट वाइट कलर में होता है मतलब ना ज़्यादा ब्राउन और ना ज़्यादा वाइट कलर में इसका अंडा देखने को मिलता है अगर अंडे के वजन के बारे में बात करें तो 55 गराम से लेके 60 गराम के आसपास होता है अंडे के प्राइस के बारे में बात करें तो wholesale market में ये 5 रुपे से लेके 7 रुपे के आसपास बिग जाता है अगर आप local market में बेचते हैं तो 10 रुपे से लेके 13 रुपे के आसपास ये आराम से बिख जाता है दोस्तों आप बात कर लेते हैं नमर 1 के बारे में जो की सबसे ज़ादा अंडा देने वाली मुर्गी है इसका नाम है white leg horn ये साल में सबसे ज़ादा अंडा देने वाले मुर्गी में से एक है इसका chicks rate के बारे में बात करें तो आपको 40 से लेके 50 रुपे के आसपास आराम से आपको market में मिल जाएगा यह मुर्गी 115 से लेके 125 दिन के अंदर अंडा देना शुरू कर देती है जब यह मुर्गी अंडा देती है तो इसका वजन लगभग 1200 ग्राम से लेके 1300 ग्राम के आसपास होता है मुर्गी साल में आपको 300 से लेके 320 अंडे देती है अंडे के color के बारे में बात करें तो इस मुर्गी के अंडे का color white होता है अगर हम इस मुर्गी के अंडे के वेट के बारे में बात करते हैं तो 35 गराम से लेके 50 गराम के आसपास इसका वेट होता है। अंडे के प्राइस के बारे में बात करें तो होलसेल मार्केट में 4 रुपे से लेके 5 रुपे के आसपास आराम से बिग जाता है। अगर आप लोकल मार्केट में बेचते हैं तो 6 से लेके 8 रुपय के आसपास ये आपको लोकल मार्केट में भी बिक जाएगा दोस्तों मैंने जितने भी मुर्गियों के बारे में बताया कि एक साल में इतने अंडे आते हैं आपको तभी मिलेंगे जब आप एक अच्छी क्वालिटी का लेंग फीड उसे देंगे और साथ में ही विटामिन और केल्सियम का भी दवाई टैम टू टैम देंगे तभी आपको इतनी मातरा में अंडे मिलेंगे नहीं तो आपका अंडा कम जादा भी हो सकता है फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आया तो एक लाइक जरू करें और कमेंट करके बताएं कि आप कौन सा मुर्गी अंडे के लिए पालन करना चाहते हैं और चैनल में पहली बार आएं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें जै जवान जै किसान